तो बड़ी कबर इस वक्त पीम मोदी ने पदभार ग्रहन कर लिया है जी हां ये बड़ी कबर पीमों में उनकी मौजूदकी काफी वक्त से बताई जा रही थी और अब जो बड़ी जानकारी आ रही है पदभार उन्होंने ग्रहन कर लिया है तो तीसरी बात पीम मोदी ने कार कि आने वाले जिनों में करकार का फोकर किस करफ रहेगा और पी-म ने भी एक बयान जारी करके ट्वीक करके भी का अविताब जी अब चुकी अब यही से इस तीसरे टर्म की लिए आगे का विजन उसके लिए जिस रोड मैप की चर्चा उन्होंने पहले से सोच रखे थी कि क्या कुछ करना है सो दिनों का एजिंडा क्या है उस एजिंडे को कैसे कम्प्लीट करना है उसके बाद पांस साल का रोड मैप क्या होगा इन तमाम जो पर चर्चा जो है उनकी तरफ से बार-बार की जाती रही है और यह जो तस्वीरा स्वीरा और पदबार ग्रहन करते नजर आये और तीसरी बार दोहजार चोबीस में इस बार एक बार फिर से पदबार ग्रहन करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और हमारे साथ दिली समवादाता अमितेश इस वक्त जोड़ चुक है अमितेश ये च्छन भी अपने आपने नरेंद्र मोदी ने करेभार समवाला है और अब इससे पोड़ी दिर पहले ही उन्होंने परधान मंत्री करयाला जाकर के अपना अपद सम्वाल लिया है तो कैबिनेट का जो सल गठन हुआ, मोधी मंदल का सल शपत गरान हुआ, जिसमें परदान मंतरी नरेंद्र मोधी को लेकर 72 मंद्री उने शपत गरान किया, और उनके लावा 30 कैबिनेट मंतरी थे उसमें, तो निश्चित रूप से आज कैबिनेट की बैठा की होनी है शाम में उसके पहले परदान मंतरी नरेंद्र मोधी ने सुबह जाकर के अपना कारेभार समभाल लिया है, और एक बार फिर से जैसे परंपरा के मुताबिक हमेशा होता है, नरेंद्र मोधी कभी रुकते नहीं है, अपने काम में लगे रहते हैं, तो परदान मंतरी फ़स्की शपत अगले ही जिन उन्होंने अपना कारेभार समाला है, और अब आज शाम कैबनेट की बैठक है, उसके पहले से जारी है, जो पहला उनकी तरफ से कारे किया गया जो बड़ा फैसला और उस फैसले में किसान निदी की जो फाइल थी, उस पर उनकी तरफ से हस्ताक्षर किया जा अगर लिस्ट में देखें, प्रियारिटी लिस्ट में तो किसान, महिला, युवा, गरीब हमेशा से रहते हैं सबसे पहले, और आज तीसरी बार जब उन्होंने शपत ग्रांड किया, उसके बाद अगले दिन कारेभार समाला, तो सबसे पहला जो फैसला रहा, तो किसान समा तो यह दिखाता है किस तरह से नरेंद्रमोदी के प्रास्मिता में किसान सबसे उपर है, और यही एक संदेश देने कि इसमें कोशिश विकी गई है से श्री गणेश वैस तीसरे टर्म की कर दे गई है